हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जून 2022 टर्म एंड एग्ज़ाम के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके एग्ज़ाम फॉर्म रिलीज़ हो गए हैं, ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट्स के डाउट बने हुए हैं, क्योंकि जब आप एग्ज़ाम फॉर्म भरते हैं तो एग्ज़ाम फॉर्म में आपको बहुत सारे एरर देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों, आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि कौन-कौन से एरर आपको एग्ज़ाम फॉर्म में देखने को मिल रहे हैं। जब आप एग्ज़ाम फॉर्म पर आते हैं तो जैसा कि आप जानते हैं कि जून 2022 टर्म एंड एग्ज़ाम के लिए आपके जो एग्ज़ाम की डेट है, आपके जो एग्ज़ाम फॉर्म की डेट है वो 1 जून से 25 जून रखी गई है। इसके बाद 26 जून से 30 जून तक आप 1100 लेट फीस के साथ अपना एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं। इसलिए अगर आपने एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरा है तो आप सबसे पहले अपना एग्ज़ाम फॉर्म भरें, क्योंकि आपके पास कम समय है। क्योंकि अगर आप एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरते हैं, क्योंकि ignou में ऐसा होता है अगर आप जल्द से जल्द एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरते हैं तो इसके बाद इसमें सीट फुल हो जाती है। सीट फुल होने के बाद आपको एग्ज़ाम फॉर्म तो भरने को मिलेगा, पर कुछ सब्जेक्ट की जो सीटें हैं वो आपको सेंटर में अवेलेबल नहीं होंगी। इसलिए आप एग्ज़ाम जो है वो अभी की जगह दिसंबर में दे पाएंगे। इसलिए आपको अगर एग्ज़ाम अभी जून में ही देने हैं जून सेशन के लिए, तो आप अपना एग्ज़ाम फॉर्म जल्द से जल्द भर दें। इसके बाद दोस्तों, स्टूडेंट्स का कहना है जब हम एग्ज़ाम फॉर्म भरते हैं, जब आप एग्ज़ाम फॉर्म में जाते हैं तो यहाँ पर आपका enrolment number not found show होता है। अब ये कैसे शो होता है, जैसे कि मैंने यहाँ पर कोई भी प्रोग्राम डाला, यहाँ पर मैंने अपना इनरोलमेंट नंबर डाला, यहाँ पर कोई भी एरिया सिलेक्ट किया। इसके बाद जब आप यहाँ पर सबमिट करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ आएगा डाटा not found या इनरोलमेंट नंबर not found. ऐसा क्यों शो होता है? तो यहाँ पर ऐसा इस वजह से शो होता है क्योंकि सबसे पहले तो यहाँ पर आपको प्रोग्राम कोड, तीन कारण है जिसकी वजह से यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर या प्रोग्राम not found show होता है। सबसे पहला कारण ये है कि आपने प्रोग्राम कोड जो है यहाँ पर गलत फिल किया होगा। आप यहाँ पर प्रोग्राम कोड सही फिल करें, जो भी आपका प्रोग्राम कोड है, आप यहाँ पर प्रोग्राम कोड सही फिल नहीं करेंगे तो यहाँ पर आपका इनरोलमेंट नंबर not found या फिर प्रोग्राम not found या फिर डेटा not found show होगा। इसलिए आप जो भी आपका प्रोग्राम, जैसे कि आपका प्रोग्राम एम पी एस है तो बीच में आपको डॉट या स्पेस नहीं लगाना है। आपका प्रोग्राम BAG है पर आप वहाँ पर बी ए फिल कर रहे हैं, जब भी आपका डेटा not found आएगा, इसलिए आपको यहाँ पर प्रोग्राम सही फिल करना है। इसके बाद आपको ध्यान रखना है आपका इनरोलमेंट नंबर जो है वो आपको सही फिल करना है। तो ये दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। जब ये दो चीज़ें आप ध्यान रखेंगे तो आपका यहाँ पर जो डेटा है वो आ जाएगा, यहाँ पर डेटा not found show नहीं होगा। तीसरा कारण ये है कि अगर आप एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल ही नहीं है, आपका टाइम पूरा नहीं हुआ है, आपका एक ईयर या सिक्स मंथ में एग्ज़ाम होते हैं, आपका जब तक टाइम पूरा नहीं होगा जब तक आप अपना एग्ज़ाम फॉर्म या एग्ज़ाम नहीं दे सकते हैं। इसलिए आप एग्ज़ाम के लिए भी एलिजिबल होने चाहिए। अब कैसे पता चलेगा कि आप एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं या नहीं, तो इसके लिए आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको बताया गया है कि जून 2022 एग्ज़ाम के लिए कौन-कौन से स्टूडेंट एलिजिबल हैं और कौन-कौन से स्टूडेंट एलिजिबल नहीं है।
इसके बाद अगर आप फिर भी एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं और यहाँ पर डेटा not found आ रहा है तो आप सिंपली क्या करें, आप IGNOU को मेल करें कि यहाँ पर मेरा डेटा not found show हो रहा है और मैं एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हूँ, तो वहाँ पर आपका यहाँ पर जो डेटा नहीं आ रहा था वो यहाँ पर डेटा अपडेट कर दिया जाएगा। इसके बाद स्टूडेंट की सेकंड जो प्रॉब्लम है वो ये है कि जब आप अपनी एग्ज़ाम फ़ीस फिल कर देते हैं तो एग्ज़ाम फ़ीस फिल करने के बाद आपका वहाँ पर स्टेटस शो नहीं होता है एग्ज़ाम फ़ीस का। एक तो एग्ज़ाम फ़ीस स्टेटस चेक करने के लिए आपका पहला ऑप्शन तो यहाँ तो दिया हुआ है, पहला ऑप्शन यहाँ पर चेक करने का दिया गया है चेक फॉर स्टेटस, पर यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स का स्टेटस शो नहीं होता है। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली आपको जाना है, यहाँ पर आपको जो भी आपका प्रोग्राम है वो फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर आपका इनरोलमेंट नंबर जो भी है वो यहाँ पर आपको डालना है। जैसे कि मैंने अपना इनरोलमेंट नंबर डाला, इनरोलमेंट नंबर डालने के बाद मैंने यहाँ पर जो भी एरिया है वो यहाँ पर मैंने सिलेक्ट किया। एरिया सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर मैंने सबमिट किया। जब आप सबमिट करेंगे तो अगर आपका तो अगर आपका यहाँ पर एग्ज़ाम फॉर्म जो है फिल हो गया है, एग्ज़ाम फ़ीस आपने पे कर दी है, तो सिंपली यहाँ पर आपको कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं, यहाँ पर पहले से ही शो हो जाएगा कि आपने पहले से ही अपना एग्ज़ाम फॉर्म फिल कर दिया। आपको कंट्रोल नंबर पर सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है और आपकी जो एग्ज़ाम स्लिप है यहाँ पर जनरेट हो जाएगी। आप यहाँ से एग्ज़ाम स्लिप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐसे आपको अपनी एग्ज़ाम स्लिप डाउनलोड करनी है। इसके बाद अगर आपका फिर भी अपडेट नहीं हुआ एग्ज़ाम फ़ीस का स्टेटस तो आप थोड़ा वेट कर लें, एक दो दिन में आपका जो स्टेटस है वो अपडेट हो जाएगा अगर आपने फ़ीस पे कर दी है। इसके बाद स्टूडेंट्स की थर्ड प्रॉब्लम ये है कि जब आप यहाँ पर अपने सब्जेक्ट देखते हैं तो सब्जेक्ट में आपके यहाँ पर वो सब्जेक्ट शो ही नहीं होते हैं जिसका आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। यहाँ पर वो सब्जेक्ट मिसिंग है जिसका आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट ऐसे हैं जो मिसिंग है। आप एग्ज़ाम देने के लिए भी एलिजिबल हैं, आपका वो सब्जेक्ट भी है, बैक का सब्जेक्ट हो या फिर आपका फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर का सब्जेक्ट हो, पर यहाँ पर वो सब्जेक्ट मिसिंग है। तो आपको वेट करना है अपडेट होने का, या फिर आप IGNOU को मेल कर सकते हैं कि ये मेरा सब्जेक्ट जो है वो मेरे ड्रॉप डाउन बॉक्स में यानी सब्जेक्ट लिस्ट में शो नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर वो सब्जेक्ट मेंशन करें तो आपका वो सब्जेक्ट यहाँ पर अपडेट कर दिया जाएगा। इसलिए आपको मेल करना है या फिर आपको वेट करना है, आपका जो सब्जेक्ट है यहाँ पर अपडेट कर दिया जाएगा। इसके बाद स्टूडेंट की फोर्थ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि अभी स्टूडेंट का रिजल्ट नहीं आया। कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने अभी मार्च अप्रैल में एग्ज़ाम दिए थे पर उनका रिजल्ट नहीं आया है। अब वो स्टूडेंट ये सोच रहे हैं कि हमारा रिजल्ट आया नहीं है, अगर हम फेल हो गए तो एग्ज़ाम फॉर्म की लास्ट डेट भी 25 जून है, तो हम एग्ज़ाम फॉर्म भरें या ना भरें, तो आप अपना एग्ज़ाम फॉर्म भर दें। इससे ये होगा क्योंकि आप अगर रिजल्ट का वेट करेंगे, इसके दो ऑप्शन है कि आप 20 तारीख तक का वेट करें, 20 तारीख तक आपका रिजल्ट नहीं आता है तो आप अपना एग्ज़ाम फॉर्म भर दें उस सब्जेक्ट का जिसका रिजल्ट नहीं आया है, या फिर आपको वेट नहीं करना है आप वेट नहीं कर सकते हैं तो आप अपना एग्ज़ाम फॉर्म भर दें। एग्ज़ाम फॉर्म भरने से ये होगा, जिस भी सब्जेक्ट का आप एग्ज़ाम दे रहे हैं, अगर आप उस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम दे रहे हैं, अगर उसमें फेल हो गए हैं तो आप उसका एग्ज़ाम अभी दे सकते हैं जुलाई अगस्त में। और अगर आप और एग्ज़ाम फॉर्म भरने के बाद रिजल्ट दो तीन दिन बाद आ जाता है, उसमें आप पास हो जाते हैं, तो स्टूडेंट्स का कहना है कि मैंने एग्ज़ाम फॉर्म भी भर दिया उस सब्जेक्ट का और मैं उसमें पास भी हो गया, अब मुझे उसका एग्ज़ाम देना होगा। तो आपको उसका एग्ज़ाम नहीं देना है। आपको सिंपली क्या करना है, जैसे कि आपका कोई भी एक सब्जेक्ट है, आपका उसका रिजल्ट आना है, पर आपने उसकी फ़ीस भी पे कर दी है, अब उसका आपको दोबारा एग्ज़ाम देना होगा, तो आपको दोबारा एग्ज़ाम नहीं देना है। आपने एग्ज़ाम फ़ीस दे दी है पर आप उसका एग्ज़ाम देने ना जाएं, आपकी सिर्फ फीस वेस्ट होगी क्योंकि आप उस सब्जेक्ट में पास हो गए हैं, तो आप उसका दोबारा एग्ज़ाम देते। पर अगर आप पास हो गए हैं तो आपने फ़ीस दी है तो आप उसका एग्ज़ाम देने ना जाएं, आप पास ही माने जाएंगे। सिर्फ आपका एक लॉस होगा कि आपके दो सौ रुपये वेस्ट हो जाएंगे, या आपने जितने भी सब्जेक्ट की फ़ीस पे की है वो आपके लॉस हो जाएंगे, क्योंकि वो सब्जेक्ट आपने पहले से ही फिल कर दिए, क्योंकि लास्ट डेट का टाइम था और आपका रिजल्ट भी नहीं आया था। पर रिजल्ट जैसे ही आया आपने एग्ज़ाम फॉर्म भी भर दिया। तो इसलिए आपको ये करना है कि आपका अगर रिजल्ट आ गया है, आप पास हो गए हैं, पर आपने एग्ज़ाम फॉर्म पहले ही फिल कर दिया है उस सब्जेक्ट का, तो आप उसका एग्ज़ाम देने ना जाएं, आप पास माने जाएंगे। तो दोस्तों I hope आपको वो सारी प्रॉब्लम जो है उसका सोल्यूशन मिल गया होगा कि आपके अगर सब्जेक्ट शो नहीं हो रहे हैं तो आप IGNOU को मेल करें या फिर वेट करें। आपने एग्ज़ाम फॉर्म भर दिया है पर स्टेटस वहाँ पर not found आ रहा है, आपको क्या करना है, आपको वेट करना है या फिर एग्जाम फॉर्म पे आना है और यहाँ पर आपको मिल जाएगा, कंट्रोल नंबर पे क्लिक करना है, then आपकी जो स्लिप है वो जनरेट हो जाएगी। और अगर आपका डेटा not found आ रहा है, अगर यहाँ पर आप एग्जाम फॉर्म भरते हैं, यहाँ पर आपका डेटा not found आ रहा है, तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली क्या करना है, आपको IGNOU को मेल करना है कि यहाँ पर मेरा डेटा not found आ रहा है, अगर आप एलिजिबल हैं तो। और आप एलिजिबल नहीं हैं तो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको बताया गया है कि आप एग्जाम के लिए एलिजिबल हैं जून के लिए या नहीं है। तो दोस्तों ये सारी डिटेल आपको बताई गई इस वीडियो में कि आप जून 2022 के एग्ज़ाम फॉर्म भरने जा रहे हैं तो आपको कौन-कौन सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।